हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 4 है और इस चैप्टर का नाम है Swatantrata Sangram की कहानी। हमें बार बार Swatantrata Sangram की कहानी सुनाया जाता है। इसके पीछे कारण ये है कि हमें बहुत मुश्किल से यह आज़ादी मिला है और हम इसकी महत्ता को भूल ना जाएं। अगर हम भूल जाते हैं तो फिर से कोई विदेशी आकर हमें गुलाम बना सकता है, इसीलिए यह कहानी हमें बार बार सुनाया जाता है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। भारत ने 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता प्राप्त की थी। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत की आज़ादी की 50वीं वर्षगांठ अर्थात स्वर्ण जयंती अत्यंत समारोहपूर्वक संपन्न हुई। तो हम लोग का देश जो है उन्नीस सौ सैंतालीस, 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था और उन्नीस सौ सत्तानवे को 50 वर्ष पूरा हो गया था, तो उसी के उपलक्ष्य में स्वर्ण जयंती मनाया गया था। स्वतंत्रता पाने के लिए भारत को अंग्रेजी शासन के अत्याचारों को लंबे समय तक झेलना पड़ा। आओ आपको इस Swatantrata Sangram की कहानी सुनाते हैं। तो यहाँ पे हमें काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था, तो इसी के बारे में कुछ संक्षेप में यहाँ स्टोरी दिया हुआ है, क्योंकि Swatantrata Sangram की कहानी डिटेल में सिर्फ एक चैप्टर में नहीं दिया जा सकता। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटकर अंग्रेजों की रंगभेद नीति के विरुद्ध अहिंसात्मक आंदोलन प्रारंभ किया। उसके साथ थे पंडित मोतीलाल नेहरू आदि नेता। बाद में पंडित जवाहरलाल नेहरू भी उनके साथ जुड़ गए। तो सबसे पहले महात्मा गांधी के साथ एक घटना घटा था जो उसको ट्रेन से फेंक दिया गया था दक्षिण अफ्रीका में। तो उन्हें उस समय गुस्सा आ जाता है अंग्रेज़ों पर और उन्हें पता रहता है कि हमारे देश में भी अंग्रेजी शासन चल रहा है। फिर वे वहाँ से हिंदुस्तान आने का फैसला करते हैं और यहाँ पे आने के बाद कई सारे अहिंसात्मक आंदोलन प्रारंभ कर देते हैं। तो उनके साथ मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे, तो वो थे, और बाद में पंडित जवाहरलाल नेहरू भी उनके साथ जुड़ गए थे। तो यहाँ पे बहुत बड़ा एक घटना घटा था, जलियांवाला बाग हत्याकांड। सन 1914 में प्रथम विश्व युद्ध छिड़ गया। भारतीयों ने कुछ पाने की लालसा में अंग्रेजी शासन के साथ सहयोग किया था, पर बदले में मिला रोलट एक्ट। इस काले कानून का सर्वत्र विरोध किया गया। सन 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, उसमें कई सारे देश हिस्सा लिए थे, लेकिन हमारा देश तो गुलाम था। यह अंग्रेज़ों का मदद भी किया था, इस बात पे मदद किया था कि शायद अंग्रेज हमें आज़ाद कर दे, परंतु ऐसा कुछ हुआ नहीं। उस समय एक कानून बनाकर वे लोग ले आए जिसका नाम था रोलेट एक्ट, और इस कानून को काला कानून कहा गया हिंदुस्तान में। इस कानून का हमारे देश में पूर्णतः विरोध हुआ। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में ऐसी ही एक सभा आयोजित की गई थी। मतलब रोलेट एक्ट जो था उसके खिलाफ एक सभा वहाँ पे आयोजित किया गया था। तो यहाँ पे क्या घटना घटा, इसमें लगभग 20,000 स्त्री पुरुष और बच्चे थे। अंग्रेज जनरल डायर ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी। इसमें हजारों स्त्री पुरुष मारे गए। इस निर्मम हत्याकांड से सारा देश स्तब्ध रह गया।
एक अंग्रेज जनरल डायर जिसका नाम था, और उसे किसी तरह पता चल जाता है कि इस तरह का सभा आयोजित हुआ है, तो वह कई सारे सैनिक को ले जाता है, चारों तरफ से घेर लेता है उसको और उस पर गोली चलाने का ऑर्डर दे देता है और बहुत सारे लोग वहाँ पे मारे जाते हैं। इसके आगे दिया हुआ है असहयोग आंदोलन। 1920 में कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। वहाँ महात्मा गांधी ने कहा अब ब्रिटिश सरकार से सहयोग संभव नहीं। कहने का मतलब है कि गांधी जी बोले कि अब यह संभव नहीं कि हम लोग उसके साथ मिलकर रह सकेंगे, मिलकर गुजारा कर सकेंगे। स्वराज प्राप्ति के लिए अब हमारे द्वारा अहिंसात्मक असहयोग की नीति अपनाई जानी चाहिए। तो वे अहिंसा के पुजारी थे, इसलिए हमेशा अहिंसा का ही मार्ग अपनाते थे। नागपुर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया। उस समय राजनीतिक पार्टी में कहा जाए तो एक ही पार्टी था, कांग्रेस, और उसका अधिवेशन नागपुर में हुआ फिर से, और वहाँ पे यह लक्ष्य घोषित कर दिया गया कि हमें पूर्ण स्वराज मतलब पूर्ण आज़ादी चाहिए। 1921 में असहयोग आंदोलन चलाने की घोषणा कर दी गई। इस आंदोलन का व्यापक प्रभाव हुआ। लोगों ने सरकारी नौकरियां त्याग दी। विदेशी वस्त्रों एवं शराब की दुकानों पर पिकेटिंग की गई। अंग्रेजों ने सत्याग्रहियों पर कोड़े बरसाए और कांग्रेस को गैरकानूनी घोषित कर दिया। कांग्रेस जो एक संस्था था, एक पार्टी था, जिसे अंग्रेज़ों ने ही बनाया था, इसलिए बनाया था कि हिंदुस्तानी लोग क्या योजना बना रहे हैं उसकी जानकारी उसे पूर्णतः मिल जाए। और उसमें उसका जो अध्यक्ष होता था पहले पहले जब बना था यह, तो अंग्रेज़ लोग ही हुआ करते थे। बाद में फिर अंग्रेज़ों ने इसको छोड़ दिया। लेकिन इस तरह की जब असहयोग आंदोलन और कई सारे आंदोलन जब चलने लगे और अंग्रेज़ों के खिलाफ कई सारे ऐसे कार्य किए गए, तो अंग्रेज़ों ने कांग्रेस को ही गैरकानूनी घोषित कर दिया। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है नमक कानून तोड़ना, जिसमें महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा किया था। अंग्रेज सरकार ने नमक बनाने पर प्रतिबंध लगा रखा था। यह कानून भारतीयों के प्रतिकूल था। कहने का मतलब है कि यहाँ पे कोई भी इंडियन व्यक्ति नमक नहीं बना सकता था, सिर्फ अंग्रेज लोग बना सकते थे और वो लोग बेचते थे हिंदुस्तानियों को, अपने मनमानी कीमत में बेचते थे। तो यह भारतीयों के लिए सहना मुश्किल था। गांधी जी ने इस कानून को तोड़ने का निश्चय किया। उन्होंने 12 मार्च 1930 को डांडी यात्रा प्रारंभ की। वे अपने साथियों के साथ डांडी पहुंचे। डांडी एक जगह है, समुद्र के किनारे वाला जगह है। तो वहाँ पे, वहाँ मतलब जहाँ पे वे रहते थे वहाँ से डांडी की यात्रा प्रारंभ किए। तो 12 मार्च को प्रारंभ किए थे और उन्होंने यह यात्रा नमक कानून को तोड़ने के लिए किया था, भंग करने के लिए, मतलब तोड़ने के लिए। इसके फलस्वरूप 5 मई 1930 को गांधी जी सहित अनेक नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। जब इस तरह की कोई भी बड़ी घटना को अंजाम दिया जाता था तो बड़े-बड़े नेताओं को अंग्रेज लोग हमेशा ऐसा ही क्या करते थे, उन्हें पकड़कर जेल में डाल दिया करते थे, क्योंकि जब तक वे बाहर रहेंगे तो जनता उसके साथ जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ मिलकर लड़ते रहेंगे, और अगर नेता ही ना रहे तो फिर जनता अपने अपने घरों में चले जाएंगे। ऐसा सोचकर तुरंत ही अंग्रेज लोग सभी बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया करते थे। क्रांतिकारियों की भूमिका।
तो इसमें क्रांतिकारी दो दल थे, एक दल थे जो हिंसात्मक रूप से अंग्रेजों से लड़ते थे और दूसरा दल जो गांधी जी का था जिसे नरम दल कहा गया। एक गर्म दल जो हिंसात्मक रूप से लड़ते थे और नरम दल जो अहिंसात्मक रूप से लड़ते थे। क्रांतिकारियों की भूमिका, यहाँ क्रांतिकारियों की क्या भूमिका दिया हुआ है। SwatantrataSangram में क्रांतिकारियों की भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण रही। प्रारंभ में यह आंदोलन बंगाल तक सीमित था, पर शीघ्र ही यह सारे देश में फैल गया। तो क्रांतिकारी लोग भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते थे, लेकिन उनका रास्ता कुछ अलग था। हालांकि यह पहले इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं था, लेकिन बाद में धीरे धीरे बंगाल तक सीमित था, लेकिन पूरे देश में धीरे धीरे फैल गया यह। क्रांतिकारियों का कहना था, देश के लिए आप अपने प्राण दीजिए, पर पहले शत्रुओं के प्राण लीजिए। बिल्कुल सही बात है, किसी लड़ाई को जीतने के लिए आप सिर्फ अपने प्राण दें, इससे आप लड़ाई नहीं जीत सकते। शत्रु के प्राण लेने होंगे आपको, तभी आप उस लड़ाई को जीत सकते हैं। इन क्रांतिकारियों में भूपेंद्र नाथ, श्यामजी, कृष्ण वर्मा, वीर सावरकर, सुभाष चंद्र बोस, लाला हरदयाल आदि प्रमुख थे। इस तरह के नाम दिए गए हैं। इन लोगों में से कुछ पिक्चर दिए गए हैं जो कि प्रमुख लोग थे, श्याम जी, कृष्ण वर्मा, सुभाष चंद्र बोस, लाला हरदयाल। इस तरह के और भी कई क्रांतिकारी थे जो यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है। क्रांतिकारियों के इतिहास में काकोरी कांड का बहुत महत्व है। काकोरी कांड के यहाँ बारे में यहाँ पे बतलाया जा रहा है। क्रांतिकारियों को हथियार खरीदने के लिए रुपयों की आवश्यकता थी। अगस्त 1925 को उन्होंने काकोरी के पास रेलगाड़ी को रोककर सरकारी खजाना लूट लिया। तो उन्हें रुपये कहाँ से मिल पाते, तो उन्हें पता चला कि रेलगाड़ी में काफ़ी सारा खजाना है, तो उन लोगों ने किसी तरह उस गाड़ी को रोककर और उसको लूट लिया। इस केस में 40 लोगों को गिरफ्तार किया गया। इनमें से रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह तथा अशफाक उल्ला खान को फांसी की सज़ा दी गई। यहाँ पे तीन पिक्चर दिया गया है। तो इन सभी को जो है फांसी की सज़ा दिया गया था रेलगाड़ी लूटने के केस में। चंद्रशेखर आज़ाद भी इस कांड में थे, पर वे पकड़ में नहीं आए। चंद्रशेखर आज़ाद का ये प्रतिज्ञा था कि कभी भी वे जीवित अंग्रेजों के हाथ नहीं पकड़े जाएंगे, इसीलिए वे वहाँ से गायब हो गए होंगे। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है राजगुरु, सरदार भगत सिंह, सुखदेव, इन तीनों को एक साथ ही फांसी दी गई थी, इसीलिए इन तीनों का पिक्चर एक साथ दिया गया है। क्रांतिकारियों में सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव के नाम बहुत सम्मान से लिए जाते हैं। इन्होंने लाला लाजपत राय की हत्या के प्रमुख कारण सैंडर्स को गोली से भून डाला। बड़ी कुशलता के साथ 8 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय असेंबली में बम फेंककर सनसनी फैला दी। गिरफ्तारी के बाद भगत सिंह ने कहा था, बाहरों को सुनाने के लिए बमों की आवश्यकता है। तेईस मार्च 1931 को सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दी गई। इन तीनों क्रांतिकारियों को हम लोग आज भी याद करते हैं, उनका नाम सम्मानपूर्वक लेते हैं। तो उन लोगों ने लाला लाजपत राय का हत्या जो हुआ था उसका बदला ले लिया था। अंग्रेज़ों के सभा भवन में इन्होंने बम फेंका था असेंबली में, जहाँ पे किसी को नुकसान नहीं हुआ था, लेकिन इनको वहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया था। और जो इनके साथी जो थे राजगुरु और सुखदेव, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था। और 23 मार्च 1931 को इन तीनों को फांसी दे दी गई थी। आज़ाद हिंद फौज, तो आज़ाद हिंद फौज इनके द्वारा गठित था, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। सुभाष चंद्र बोस सशस्त्र क्रांति के समर्थक हो गए थे, मतलब ये हथियारों से लड़ने पे विश्वास करते थे। 1941 में वे अफगानिस्तान, रूस होते हुए जर्मनी जा पहुँचे। वहाँ वे हिटलर से मिले। जर्मनी से वे सिंगापुर गए। वहीं उन्होंने रास बिहारी बोस के साथ 21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की। वे समझते थे कि इस तरह से अंग्रेज़ों के सामने हाथ फैलाने से आज़ादी मिलने वाला नहीं है। जैसे कि महात्मा गांधी अहिंसा का रास्ता अपनाए हुए थे, तो उन्होंने कहा कि मैं आज़ादी के लिए तो लड़ूंगा, लेकिन अहिंसा के साथ नहीं, मतलब अहिंसा वाले रास्ते से मैं लड़ नहीं सकता। तो वे क्या किए, आज़ाद हिंद फौज नाम का एक बहुत बड़ा संगठन तैयार किए। उसमें बहुत सारे फौज को, हिंदुस्तानी लोगों का एक फौज बनाए और वे सोचते थे कि अंग्रेज़ों पर हमला करके आज़ादी लिया जा सकता है। इस तरह से वे आज़ाद हिंद फौज का गठन किए थे और उन्होंने नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, दिल्ली चलो, जय हिंद। इस तरह का तीन नारा वे दिए थे। नेताजी के नेतृत्व में आज़ाद हिंद फौज ने असम मोर्चे पर जमकर युद्ध किया। तो उस तरह का जो फौज संगठित किए थे तो उन्होंने हमला भी किया अंग्रेज़ों पे और युद्ध काफ़ी भयंकर युद्ध हुआ। भारत के मणिपुर राज्य के दो तिहाई भाग को और समूचे नागालैंड पर विजय प्राप्त की। वहाँ तिरंगा झंडा फहराया गया। तो उनके जो आज़ाद हिंद फौज थे उन लोगों ने हमला किया, युद्ध किया और कई जगह को उन लोगों ने स्वतंत्र भी करा लिया और उन जगहों पे तिरंगा झंडा भी फहराया गया, जिसमें से मणिपुर का दो तिहाई भाग था और नागालैंड को पूरी तरह से वे आज़ाद करा लिए थे। और अंतिम आंदोलन जो यहाँ पे चला उसके बाद फिर हमारा देश आज़ाद हो गया और ये अंतिम आंदोलन था भारत छोड़ो आंदोलन। जुलाई 1942 में कांग्रेस की वर्धा में एक बैठक हुई। इसमें एक प्रस्ताव पारित कर अंग्रेज़ों से भारत छोड़ने की मांग की गई। अब हमारे नेताओं को काफ़ी उम्मीद हो गया था कि अब अंग्रेज़ यहाँ पे टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि पूरा देश एक हो गया था। 8 अगस्त 1942 को मुंबई में एक बैठक हुई जिसमें गांधी जी ने अपना ऐतिहासिक प्रस्ताव भारत छोड़ो प्रस्तुत किया। तो 8 अगस्त को जो बैठक हुई थी वहीं से मतलब ये आंदोलन प्रारंभ हो गया। वहीं देश की जनता को करो या मरो नारा दिया गया। ये नारा जो था काफ़ी इफेक्टिव था, प्रभावीपूर्ण था। जब लोगों को ये पता चला कि करो या मरो, या तो देश के लिए कुछ करना है या फिर मर जाना है, तो ऐसी स्थिति में पूरा देश उबल पड़ा अंग्रेज़ों के खिलाफ। अगले दिन 9 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी सहित सभी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। सरकार ने इस आंदोलन को दबाने के लिए जनता पर अत्याचार किए। तो इस तरह की अक्सर ही घटना होती थी। जब भी कोई बड़ा आंदोलन होता था तो सारे बड़े नेताओं को उठाकर जेल में बंद कर दिया जाता था। तो इसके पीछे कारण ये था कि ना नेता रहेंगे और ना जनता अंग्रेज़ों के सामने टिक पाएंगे।
लेकिन इसके बावजूद भी आंदोलन चलता रहा। इस आंदोलन के साथ जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, श्रीमती अरुणा आसफ अली जैसे समाजवादी नेता भी जुड़ गए। तो जो समाज के लिए कार्य कर रहे थे, समाज कल्याण के लिए, वैसे लोग भी जब देखे कि ये अंतिम लड़ाई चल रही है तो वैसे लोग भी इस आंदोलन में कूद पड़े। जब बड़े नेता जेल के अंदर चले गए तो फिर जनता को कौन लीडिंग करता, इसीलिए इन लोग जनता को लीड करने के लिए इस आंदोलन में आ गए। सबके मिले जुले प्रयासों के फलस्वरूप 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का दिन आया जब हमारा देश ब्रिटिश शासन की दासता की जंजीरें तोड़कर स्वतंत्र हो गया। और अंततः वो दिन आ गया 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जब हमारा देश अंग्रेजों से पूरी तरह मुक्त हो गया। आओ हम इस महान भारत की सेवा में स्वयं को समर्पित करने की शपथ लें। तो हमारा ये देश है, इसके लिए हम कुछ भी करने के लिए आवश्यकता पड़े तो हम अपने प्राण निछावर कर दें, ऐसा हमें शपथ लेना चाहिए। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है इसमें। सबसे पहले शब्दार्थ दिया हुआ है, जो हिंदी का हिंदी मीनिंग और इंग्लिश मीनिंग भी दिया रहता है। कम से कम एक बार ज़रूर इसको ढंगपूर्वक पढ़ लें। और आगे दिया हुआ है यहाँ पे इस चैप्टर का जो मुख्य क्वेश्चन है वो दिया हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन दस क्वेश्चन दिया हुआ है और क्वेश्चन नंबर थ्री, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो यहाँ पे जो कुछ भी भरा हुआ है आप लोग सावधान रहें, क्योंकि यहाँ बच्चों ने भरा है इसको, पूरा संभावना है कि यहाँ पे कुछ गलती हो सकता है, इसीलिए मैं इसका आंसर दे दूंगा, आप वहाँ से देखकर भरेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर ये सही है, मैं इसका आंसर नहीं देने वाला हूँ। यहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के सुभाष चंद्र बोस ने कौन कौन से तीन नारे दिए थे? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये ठीक है। दिल्ली चलो, दिल्ली चलो और जय हिंद, तो ये बिल्कुल सही है। इसके अलावा यहाँ पे भाषा अध्ययन कुछ व्याकरण के क्वेश्चन दिए हुए हैं। टू नंबर में यहाँ पे जैसा कि उदाहरण में दिया गया है, भारतीयों ने लंबे समय तक संघर्ष किया, भारतीयों को लंबे समय तक संघर्ष करना पड़ा, इस तरह से आप इसको स्वयं बना सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर थ्री, विलोम शब्द लिखो, तो इसका उल्टा शब्द लिखना है। तो आइए मैं आप लोगों को इस चैप्टर में जो मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है उसका आंसर मैं बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर फोर का क्वेश्चन आंसर। आज़ादी की स्वर्ण जयंती कब मनाई गई? आज़ादी की स्वर्ण जयंती उन्नीस सौ सत्तानवे को मनाई गई। प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? भारत को इसमें सहयोग करने के बदले क्या मिला? प्रथम विश्व युद्ध सन 1914 में आरंभ हुआ। भारत को इसमें सहयोग करने के बदले रॉलेट एक्ट अर्थात काला कानून मिला। जलियांवाला बाग कांड कब और कहाँ हुआ? इसमें क्या दुर्घटना घटी? जलियांवाला बाग कांड 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में हुआ था। यहाँ एक सभा आयोजित की गई थी। इसमें लगभग बीस हजार स्त्री पुरुष और बच्चे थे। अंग्रेज जनरल डायर ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी। इसमें हजारों लोग मारे गए। असहयोग आंदोलन कब हुआ? इसके लिए लोगों ने क्या-क्या त्याग किए? 1921 में असहयोग आंदोलन आरंभ हुआ। इसके लिए लोगों ने सरकारी नौकरियां त्याग दी, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार एवं शराब की दुकानों पर पिकेटिंग की गई।
दांडी यात्रा कब हुई, यह क्यों की गई थी? दांडी यात्रा 12 मार्च 1930 को प्रारंभ की गई थी। अंग्रेज सरकार ने नमक बनाने पर प्रतिबंध लगा रखा था। इस कानून को तोड़ने के लिए गांधी जी ने दांडी यात्रा की। क्रांतिकारियों के इतिहास में काकोरी कांड का क्या महत्व है? क्रांतिकारियों के इतिहास में काकोरी कांड का बहुत महत्व है। क्रांतिकारियों को हथियार खरीदने के लिए रुपयों की आवश्यकता थी। अगस्त 1925 को उन्होंने काकोरी के पास रेलगाड़ी को रोककर सरकारी खजाना लूट लिया। भगत सिंह को कब और किन किन के साथ फांसी दी गई? भगत सिंह को 23 मार्च 1931 को राजगुरु और सुखदेव के साथ फांसी दी गई। सुभाष चंद्र बोस ने SwatantrataSangram में क्या योगदान किया? सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की। आज़ाद हिंद फौज ने असम मोर्चे पर जमकर युद्ध किया। मणिपुर के दो तिहाई भाग और नागालैंड पर विजय प्राप्त कर तिरंगा फहरा दिया। भारत छोड़ो आंदोलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया। अगले दिन गांधी जी सहित सभी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, परंतु आंदोलन चलता रहा। क्रांतिकारियों का क्या कहना था? क्रांतिकारियों का कहना था, देश के लिए आप प्राण दीजिए, पर पहले शत्रु के प्राण लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो यहाँ पे उसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, इसको देखकर आप अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषा अध्ययन। यहाँ पे व्याकरण के कुछ क्वेश्चन दिया गया है। थ्री नंबर में विलोम शब्द लिखो। अहिंसात्मक का हिंसात्मक, आरंभ का अंत, विरोध का समर्थन, आज़ादी का गुलामी। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।